उत्तर परदेश के प्रियाग राज में 50 साल के नियूरो सर्जन डॉक्टर परकाश खेतान ने बेटी मिताली का मेडिकल एंट्रेंस एक्जाम क्वालिफाई कराने के लिए खुद नीट की तयारी में लग गए और सबसे अच्छी बात कि दोनों बाप बेटी ने एक्जाम क् और एक्जाम भी क्वालिफाई किया डॉक्टर परकाश की ये तरकीब पूरी तरह से काम्याब रही बेटी ने पिता को पीछे छोड़ते हुए उनसे जादा मांक्स हांसिल किये और मेडिकल में एड्मिशन लिया डॉक्टर परकाश ने नीट यूजी 2030 में बेटी के साथ प्रवेश परिक्षा दी थी हालकि 1992 में CPMT परिक्षा पास कर डॉक्टर भी बन गए थे लेकिन 30 साल के बाद बेटी को प्रेदित करने के लिए वो फिर से मेडिकल प्रवेश एक्जाम में बैठे जून में जब रिजर्ट आया तो बेटी मिताली ने 90% से ज़्यादा अंक अंक हासिल किये जबकि डॉक्टर प्रकाश खेतान ने 89% अंक हासिल किये डॉक्टर प्रकाश खेतान का क्याना है कि अपनी बेटी के साथ ही तमाम दूसरे बच्चों को भी प्रेर्णा देने के लिए उन्होंने मेडिकल परिक्षा में बैठने का फैसला किया था उनके मु पर देख रहे हैं तो हमारा पेज फोलो किजिए आप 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 आप